नमस्कार, मैं आपके साथ रमन, आप देख रहे हैं dpk news TV. आज हम उपस्थित हैं भिदुना ग्राम सभा में। जुड़ रहे हैं हमारे साथ यहाँ के इस समय जो प्रधान चुन दिए गए हैं गांव के राजीव सिंह और डॉक्टर मनोज यादव, जो कि उमाशंकर मल्टी स्पेशलिटी मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं और प्रधान संगठन के जिला अध्यक्ष भी रह चुके हैं यहाँ से जौनपुर से। बहुत बहुत स्वागत है मनोज जी।
जी धन्यवाद। जी बताइए रमन जी, क्या पूछना था?
हम ब- आपसे ये जानना चाहते हैं कि आप पूरे जनपद जौनपुर में लगभग जितनी ब्लॉकें इधर हैं आप हर जगह जा रहे हैं, क्या कुछ चुनाव लड़ने का आपका भी रणनीति है आगे?
नहीं, मैं पूर्व में प्रधान रहा और सबसे पहले मेरे जहाँ पे मैं बैठा हूँ यहाँ के बिधूना के प्रधान साथी को मेरे उत्तर प्रदेश में सेकंड नंबर फाइट करने वाले, पूरे उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ मैं, जनपद जौनपुर की नहीं बात कर रहा हूँ, सेकंड नंबर फाइटर हैं ये और सोलह सौ वोट से विजेता हुए हैं राजीव सिंह जी।
जी। जी। जी।
मैं इनको ढेर सारी बधाई देता हूँ। उनके साथ में बैठे हुए इसी गांव के सम्मानित व्यक्ति हैं, ये भी बीडीसी रहे हैं और मेरे साथ एक ठेकेदार बैठे हैं <clears throat> जीत बहादुर सिंह जी, इनको भी बधाई देता हूँ।
जी। जी।
यही सब लोग मिलके राजीव जी को, राजीव जी के ऊपर भरोसा किए हैं। यहाँ की सभी सम्मानित जनता को भी मैं बहुत ज़्यादा ढेर सारी बधाई दूंगा कि राजीव जी को जिस सोच से लाए हैं और राजीव जी उस पर खड़े उतरें। मैं इसके लिए ढेर सारी इनको बधाई देता हूँ और इनको ये भी कहूँगा कि भाई जनता आप पे भरोसा की है, आप जनता के साथ उसी तरीके से रहें।
जैसा कि मनोज जी आप अ, इस अ, प्रधान संगठन जिला अध्यक्ष भी थे, प्रधान थे, इसके इस इसके पहले आप रह चुके थे। आपकी सीट इस बार एससी हो गई, तो आप आगे कौन सा चुनाव लड़ना चाह रहे हैं?
देखिए, चुनाव लड़ने की बात तो, तो अलग है, तय करेंगे। अभी जो आपने प्रश्न किया था कि आप पूरे ज़िले में सभी प्रधान को और सम्मानित कर रहे हैं, साथ में चल रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं, मैं पहले प्रधान रहा और मैं प्रधानी की स्थिति और परिस्थितियों को सबको जानता हूँ।
जी। जी। जी।
गांव के जिसी गांव में हम पैदा होते हैं, चड्डी गंजी पे बड़े होते हैं, उस गांव में हमारी कुनीतियाँ नीतियाँ को देखते हुए सभी लोगों ने देख के अगर हमको मुखिया बना देते हैं, प्रधान चुन लेते हैं, तो ये ज़रूर कहीं न कहीं मेरे अंदर अच्छाई रहती है, तभी इसके बाद गाँव वाले हमको प्रधान बनाते हैं।
जी।
मैं उस जुझारू और उस निष्ठावान व्यक्ति के जो आज वह प्रधान चुन के आए हुए हैं, उनका पूरे पूरे ज़िले में मैं सम्मान इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उनको गांव वाले उनके ऊपर भरोसा किया और उनको चुन के लाएँ।
जी।
और ये पूरे, जबकि और लोगों को करना चाहिए, नहीं कर रहे हैं, परंतु मैं उस ज़मीन से उठा हुआ व्यक्ति हूँ, इसलिए मैं वहाँ पे सभी प्रधान साथी को, जितने भी नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधि हैं, चाहे वो वीडीसी हों, जिला पंचायत सदस्य हों या प्रधान साथी हों, सबका मैं अभिवादन और स्वागत कर रहा हूँ अंग वस्त्र देकर।
जी।
हमारा जो भी है चुनाव लड़ना न लड़ना वो आगे भी अरे भविष्य तय करेगा, क्या करना है क्या नहीं करेगा, और जो हमारा कर्तव्य है मैं अपने कर्तव्य पर निष्ठावान।
जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद मनोज जी। हमारे साथ भिदुना ग्राम सभा के प्रधान जुड़ रहे हैं, जो कि एक ऐतिहासिक जीत अ, यूपी में इनका दूसरा स्थान है। बहुत बहुत स्वागत है प्रधान जी हमारे साथ जुड़ने
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी प्रधान जी, आप बताइए, सबसे पहली प्राथमिकता इस भिदुना ग्राम सभा की क्या रहेगी?
सबसे पहली प्राथमिकता विकास की रहेगी, जो हमारे गांव में अभी सत्तर सालों तक नहीं हुआ है, उस पर हमारी पहली प्राथमिकता है।
जी। जी जी।
और हमारे यहाँ बहुत सारा ऐसा काम है जो तक अभी अभी तक हुआ ही नहीं है। और सबसे पहला काम हम चार छः दिन में चालू करने वाले रोड का काम।
जी।
इसके बाद वृद्धा पेंशन है, आवास है, नाली है, शौचालय है। शौचालय का तो काम हमारे यहाँ आप समझ लीजिए जहाँ अस्सी परसेंट होना चाहिए था, आज के समय में बीस परसेंट भी नहीं हो पाया।
जी। जी जी।
उसका पैसा भी वापस चला गया।
जी।
साढ़े इकतीस लाख हमारे गांव से, ये भी हमारे गांव का दुर्भाग्य है।
जी।
लेकिन हम ये प्रयास करेंगे हमारे यहाँ जो विकास का पैसा आए वो हमारे गांव में लगे और हमारी प्राथमिकता रहेगी जहाँ से भी जो बनेगा उसको मैं करूँगा अपने गांव के विकास के लिए।
जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूं कि यूपी में इनकी दूसरी जीत, मतलब दूसरे नंबर पे रहे वोट के मामले में, वोट, वोट संख्या इनका बहुत ज़्यादा था, लेकिन जनपद जौनपुर में एक अलग पहचान राजीव सिंह की। हमारे साथ जुड़ रहे हैं यहाँ उनके प्रतिनिधि ही हैं, बहुत बहुत स्वागत है। क्या नाम है आपका?
जीत बहादुर सिंह जी भाई, धन्यवाद आपको।
तो आप लोगों ने इतना मेहनत करके इनको जिताया, तो क्या इनसे आशा आप लोग रख रहे हैं विकास के मुद्दे?
भाई देखिए, ये तो हमारे बहुत ही क्लोज मित्र हैं।
जी।
हम बगल ग्राम सभा के हैं, बरसठी ब्लाक के रहने वाले।
जी।
ये हमारे बहुत क्लोज मित्र हैं। हम इनसे यही उम्मीद करेंगे कि जनता जिस उम्मीद से इनको इतनी मतों से विजयी बनाई है, ये उन जो है उनके जितनी भी ग्राम सभा में जितना भी ये विकास कार्य लाएँ, हर जनता के घर घर तक पहुंचाकर उनका जो है मनोबल ऊंचा करें।
बहुत बहुत धन्यवाद DPK news टीवी के साथ।